तो किसान साथियों आपसे भी का हमारे चैनल स्मार्ट टेजुटेक में स्वागत है आज हम आपको बताएंगे सलपर मेल्स के फंगिसाइड टसल के बारे में जो की एक सिस्टमिक और कॉंटेक्ट फंगिसाइड है इसके अंदर मैनली टेक्निकल के तोर पे टैबू कोना जोल 10 परसेंट और सल पर 55 परसेंट आता है जो की पानी में गोलंद सील है तो जीरे के लिए एक बहुत असरकरी फंगिसाइड है जो फपुंदिनासक है तो इसके बारे में हम पूरी डेटेल बताएंगे क्या डोज रखने चाहिए और कौन-कौन से फसल में काम में लेना है और मेर्चिक हैं और स्वयब इनके अंदर भी काम में लिया जाता है तो सातियों यह हैं जो मैनली रूप से जो चूरनी फपुंदी यानिकी पाउडरी मेल्डिव और फल शडन और पत्ती दबा और जुल सारोग को नियंतृत करता है तो सातियों अभी जो जीरे के अंदर जो बरसाद हुई है बरसाद के बाद में कहीं कहीं जगे पे जीरे में जो जो पकाव की स्टेज में उनमें भी काफी नुक्सान हो रहा है तो उनमें कौन सा फंगी सैट देना चाहिए इसके लिए हमने यह वीडियो बनाया है तो तो दोस्तों जिन जिन में जिन जीरे के अंद लहाए उसका छिढकाऊ करने से कंट्रॉल हो सकता है। तो मित्रों के अन्दर काओडरो करों कторов legend करता को और जिर के अंदर भी पाओडरी मिलडी घृट करने जर्श वेट्व दवाओ जूलिषा में रोग आरे नियंगी करता है। इसके अलावा स्वयब इनके अंदर भी पत्ती दबा जो लेप स्पोर्ट है और बॉर्ट ब्लाइट इनके जुल सा रोग उसको भी कंट्रोल करता है इसके अलावा ये जीरे में काल या रोग जो जीरा लगता है उसके लिए प्रभावसाली फंगिसाइड के तोर पर कारी करत इसकी क्या डोज रखनें चाहिए उसके बार basta कि ऐसके साथ में इसके सांथ मैं इनसेक्टि साइड भी सकते हैं जैसे ही मिड़ा है एसिटा है इसके लिए पीजी आर भी दे सकते हैं तो चाचिय को यह एक असरकरी पपुंदी नसक हैं जो चाचिया जिसमें भी फसल में हो रहा हो तो वो कंट्रोल हो जाएगा और आगे भी नहीं बढ़ेगा और जो भी किसान साथी नहीं वो अमारे चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लेगे